Gujarat के Banaskantha जिले की वडगाम विधानसभा सीट पर jignesh mevani ने जीत दर्ज की है। मेवाणी ने इस सीट पर दूसरी बार जीत दर्ज की है। पिछली बार 2017 के चुनाव में भी jignesh mevani ने वडगाम सीट जीती थी। हालांकि तब मेवाणी ने निर्दलीय चुनाव लड़ा था और इस बार वे Congress के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरे थे। इस सीट पर Congress और BJP के बीच कड़ी टक्कर रही। शुरुआती रुझान में BJP की ओर से चुनावी मैदान में उतरे मणिभाई जेठाभाई वाघेला आगे चल रहे थे। एक वक्त पर jignesh mevani वाघेला से एक हजार सतासी वोटों से पीछे हो गए थे। हालांकि आखिर में मेवाणी आगे निकल गए। मेवाणी ने मणिभाई जेठाभाई वाघेला को 4,928 वोटों से हराया है। चुनाव आयोग के मुताबिक मेवाणी को इस चुनाव में कुल चौरानवे हजार सात सौ पैंसठ वोट मिले हैं। वहीं दूसरे नंबर पर रहे BJP के मणिभाई जेठाभाई वाघेला को नवासी हजार आठ सौ सैंतीस वोट मिले हैं। वडगाम सीट पर आपकी ओर से दलपत भाटिया को टिकट मिला था। आपके दलपत भाटिया को मात्र चार हजार चार सौ तिरानवे वोट मिले हैं। यहाँ दूसरे फेज में यानी 5 दिसंबर को वोटिंग हुई थी। jignesh mevani 2017 में वडगाम सीट पर निर्दलीय विधायक बने थे, लेकिन Congress ने उन्हें अपना समर्थन दिया था। मेवाणी ने Bharatiya Janata Party के चक्रवर्ती विजय कुमार हरखा भाई को उन्नीस हजार छह सौ छियानवे वोटों के अंतर से हराया था। मेवाणी को इस चुनाव में पिचानवे हजार चार सौ सत्तानवे वोट मिले थे। इस बार BJP के टिकट पर वडगाम से चुनाव लड़ने वाले मणिभाई जेठाभाई वाघेला साल 2012 के विधानसभा चुनाव में Congress प्रत्याशी थे। तब मणिभाई जेठाभाई वाघेला ने वडगाम सीट पर BJP के फकीर भाई राघा भाई वाघेला को इक्कीस हजार आठ सौ उनतालीस वोटों के मार्जिन से हराया था। The Lallantop के प्रोग्राम जमघट में jignesh mevani से सवाल पूछा गया था कि उन्होंने BJP के खिलाफ Congress को ही क्यों चुना। इस सवाल का जवाब देते हुए जिग्नेश ने कहा था,
मेरे जो राहुल गांधी के साथ इंटरेक्शन हुए उससे मुझे तीन चीजों का आइडिया आया। एक, ये आदमी व्यक्तिगत मीटिंग में या सार्वजनिक मंच के प्लेटफॉर्म से कभी झूठ नहीं बोलेगा। ऐसा फीलिंग इस मुल्क के मेन स्ट्रीम की राजनीति के किसी भी पॉलिटिशियन से मुझे नहीं आया।
jignesh mevani के मुताबिक राहुल गांधी को लेकर ये भावना ही उन्हें Congress में लेकर आई। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।